हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh की number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 2 जून 2019 और ये हमारी एक सौ छियासठवीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाती हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपको एमपीजी के और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। हाल ही में कौन थाईलैंड के tiger Muay Thai mix martial art camp में हिस्सा लेंगे? तो इसका सही ऑप्शन है एजाज खान। मध्य प्रदेश के एजाज मोहम्मद एजाज खान tiger Muay Thai mix martial art camp में हिस्सा लेंगे। दोस्तों, ये मार्शल आर्ट कैंप 15 दिन का अंतर्राष्ट्रीय प्रशिक्षण कैंप है जो 16 जून तक चलेगा। दोस्तों, आपको बता दें ये कूडो इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा चयनित किए गए हैं। ये यहाँ से मार्शल आर्ट का यानी थाईलैंड से मार्शल आर्ट का जो है प्रशिक्षण लेके वो मध्य प्रदेश के छात्रों को देंगे। तो आपको याद रखना है ये मोहम्मद एजाज खान थाईलैंड के इस मार्शल आर्ट कैंप में हिस्सा लेने जा रहे हैं और ये मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं जो देश का प्रतिनिधित्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाल ही में दो टीम को ICC one day international cricket का दर्जा प्राप्त हुआ है। ये दोनों टीमें कौन सी हैं? तो इसका सही ऑप्शन है यूएसए और ओमान। ये दोनों टीमें हैं जिन्हें हाल ही में आईसीसी ने वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट का दर्जा दिया है। दोस्तों, अब बात आई है आईसीसी की, तो आपको इसके बारे में बता दें आईसीसी का full form international cricket council होता है। दोस्तों, इसका मोटो है क्रिकेट फॉर गुड। इसकी स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी और आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। दोस्तों, अभी तक 105 मेंबर कंट्री थे इस आईसीसी आईसीसी में। दोस्तों, चेयरमैन है जो आईसीसी के, उनका नाम है शशांक मनोहर। तो इतना आपको आईसीसी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीबीएसई ने बोर्ड परीक्षा में क्या बदलाव किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है उन विषयों की परीक्षा पहले होगी जिसमें ज्यादा छात्र होंगे। ये एक बदलाव हाल ही में सीबीएसई बोर्ड ने किया है। दोस्तों, सीबीएसई बोर्ड 2020 सत्र में 12वीं की बोर्ड परीक्षा के शेड्यूल में बदलाव करेगा। अगले साल उन विषयों की परीक्षा पहले हो की जाएगी जिसमें ज्यादा छात्र हैं। दोस्तों, 2019 में सीबीएसई ने एक और बदलाव किया था जिसमें थ्योरी पेपर की परीक्षा फरवरी में ही ली जाने लगी है और अब ये बदलाव 2020 में किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है सीबीएसई की, तो आपको इसके बारे में बता दें सीबीएसई का full form central board for सेकेंडरी एजुकेशन होता है। इसकी स्थापना 3 नवंबर उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। सीबीएसई का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके जो चेयरपर्सन है वह है अनीता करवाल। तो इतना आपको सीबीएसई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन निवाड़ी के कलेक्टर बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अक्षय कुमार सिंह। अक्षय कुमार सिंह हाल ही में निवाड़ी के कलेक्टर पद पर नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों स्क्रीन पर कुछ और नाम आपको दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी बता दें तो करमवीर सिंह को कलेक्टर पन्ना का बनाया गया है, तरुण राठी को दमोह कलेक्टर बनाया गया है और वीरेंद्र सिंह रावत को शाजापुर कलेक्टर बनाया गया है। आपको इन चारों के बारे में इतना याद रखना है। हाल ही में ये बदलाव किए गए हैं madhya pradesh प्रशासन के द्वारा, तो ये चारों के नाम आपको याद रखने हैं और इनकी किस जिले में पोस्टिंग हुई है ये भी याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन भोपाल आईजी बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है योगेश देशमुख। हाल ही में योगेश देशमुख भोपाल आईजी नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों इसके अलावा और नाम आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इनके बारे में भी बता दें तो अनिल कुशवाहा एसपी शहडोल बनाए गए हैं, जयदीप प्रसाद को आईजी रेल बनाया गया है और डीजी गुप्ता को आईजी चंबल जोन का बनाया गया है। तो इनके बारे में आपको और याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में madhya pradesh के किन दो शहरों में मेट्रोपॉलिटन रीजन अथॉरिटी बनेगी? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर और भोपाल। इंदौर और भोपाल इन दोनों शहरों में मेट्रोपॉलिटन रीजन अथॉरिटी बनाई जाएगी। दोस्तों भोपाल और इंदौर में मेट्रोपॉलिटन एरिया विकसित करने की दिशा में राज्य सरकार ने हाल ही में ये बयान दिया है। छह माह में दोनों जगह मेट्रोपॉलिटन रीजन अथॉरिटी का गठन किया जाएगा। दोस्तों ये अथॉरिटी मेट्रो रेल से रिलेटेड है, तो इतना आपको इन दोनों शहरों के बारे में याद रखना है। इन दोनों शहरों में मेट्रोपॉलिटन रीजन अथॉरिटी बनाई जाएगी अंदर छह महीने के। Next question, Madhya Pradesh pensioner association का अधिवेशन हाल ही में किस शहर में किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में madhya pradesh pensioner association का अधिवेशन किया जा रहा है। दोस्तों इस अधिवेशन का मुख्य उद्देश्य madhya pradesh के पेंशनर्स की समस्याओं के संबंध में चर्चा करना है। इस दौरान यह निर्णय लिया जाएगा कि पेंशनर्स की समस्याओं को किस प्रकार से घटाया जा सकता है। दोस्तों, अब बात आई है सागर जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बता दें। दोस्तों, madhya pradesh की प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना 1946 में सागर में ही की गई थी। madhya pradesh का प्रथम फॉरेंसिक लैब भी सागर में ही बनाया गया है। पद्माकर समारोह की स्थापना भी सागर में ही की गई है। दोस्तों, एरण, जहां पर सती का प्रथम लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है, यह सागर जिले में ही स्थित है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी सागर में ही स्थित है। स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स की स्थापना भी सागर में ही की गई है। तो इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, madhya pradesh में सहकारी समितियों के चुनाव कब किए जाएंगे? तो इसका सही ऑप्शन है सितंबर में। madhya pradesh में सहकारी समितियों के चुनाव सितंबर में किए जाएंगे। दोस्तों, madhya pradesh में वर्षों से भंग चल रही प्राथमिक कृषि सहकारी साख समितियों के चुनाव की डेट जो वो है आ गई है। लगभग सितंबर में इसके चुनाव किए जा सकते हैं। इन चुनावों के निपटने के बाद जिला सहकारी बैंकों के चुनाव भी कराए जाएंगे madhya pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आसियान नीति तंत्र का समर्थन किन देशों ने किया है? तो इसका सही ऑप्शन है ये चारों देशों ने, भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। इन चारों देशों ने आसियान नीति तंत्र का समर्थन किया है। दोस्तों, इन चारों देशों ने हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए क्षेत्रीय योजनाओं में आसियान नीति तंत्र को पुरजोर समर्थन दिया है। दोस्तों, चारों देशों के वरिष्ठ अधिकारियों ने बैंकॉक में हुई बैठक में हिस्सा लिया, जिन्होंने साझा मूल्यों के आधार पर मुक्त, खुला, समृद्ध और समावेशी हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए काम करने में प्रतिबद्धता जताई है। तो इसका समर्थन इन चारों देशों ने किया है, ये आपको याद रखना है। दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में हेमकुंड साहब के कपाट खुले हैं, ये किस, दोस्तों ये जिला नहीं है, ये किस प्रदेश में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है उत्तराखंड। हेमकुंड साहब उत्तराखंड प्रदेश में स्थित है। दोस्तों, आपको बता दें, उत्तराखंड में सिखों के पवित्र तीर्थ स्थल हेमकुंड साहब के कपाट हाल ही में खुले हैं। दोस्तों, लोकपाल लक्ष्मण मंदिर के कपाट भी वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ खोले गए हैं। प्रबंधक समिति के अनुसार पहले दिन 8000 से ज्यादा श्रद्धालु धार्मिक कार्यक्रम में शामिल हुए हैं।
दोस्तों, अब बात आई है उत्तराखंड की, तो आपको मैप में उत्तराखंड के बारे में बता दें। मैप में ये जगह उत्तराखंड को दर्शाती है। इसकी स्थापना 9 नवंबर 2000 में की गई थी। उत्तराखंड के गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। उत्तराखंड की राज मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और राजधानी है देहरादून। तो इतना आपको उत्तराखंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस नए मंत्रालय का गठन किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जल शक्ति मंत्रालय। हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय का गठन भारत सरकार द्वारा किया गया है। दोस्तों, इस जल शक्ति मंत्रालय का निर्माण जल संसाधन, नदी विकास और पुनर्जीवन मंत्रालय और पेय व स्वच्छता मंत्रालय के विलय करके बनाया गया है। इसके द्वारा जल प्रबंधन और विनियमन एक भी विभाग द्वारा किया गया है। दोस्तों, 2014 में नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में सरकार ने मिशन स्वच्छ गंगा को पर्यावरण और वन मंत्रालय से अलग करके जल संसाधन में शामिल किया था और अब ये जल शक्ति मंत्रालय बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब दुग्ध दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 1 जून। हाल ही में 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया गया है। दोस्तों, विश्व दुग्ध दिवस प्रत्येक वर्ष 1 जून को वैश्विक खाद्य पदार्थ के रूप में दूध के महत्व के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए मनाया जाता है। इस दिन डेयरी सेक्टर से जुड़े गतिविधियों पर ध्यान देने का अवसर प्रदान करता है। दोस्तों, इस दिवस की अपनी कोई वैश्विक थीम नहीं है। इस, इस दिवस पर विभिन्न देशों के अलग-अलग संस्थान, सरकारी संस्थान और प्राइवेट संस्थान अपनी अपनी थीम तैयार करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, विश्व दुग्ध दिवस की जो शुरुआत थी वह 16 अक्टूबर 1945 में की गई थी और इस दिवस की शुरुआत खाद्य व कृषि संस्थान द्वारा की गई थी। तो इतना आपको इस दिवस के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो दोस्तों, कल का क्वेश्चन था किस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिला है? तो उसका सही ऑप्शन था इंदौर। इंदौर के एयरपोर्ट को हाल ही में इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा प्राप्त हुआ है। दोस्तों, बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ the day की। तो आज का क्वेश्चन है, किस प्रदेश में नॉलेज कॉरपोरेशन का गठन किया जाएगा? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार करेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। और दोस्तों, महीने में कम से कम एक पेड़ अवश्य लगाएं, ये बहुत जरूरी है हमारे पर्यावरण के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.